Hello and welcome to my channel Learn Mass Communication, myself Priyanka. So ये जो हम पेपर पहले डिस्कस कर चुके हैं, ये 2018 DU के entrance journalism का, Hindi journalism का पेपर है, जिसमें से हम इससे पहले वाले सारे क्वेश्चंस फर्स्ट पार्ट में डिस्कस कर चुके हैं और ये हमारा दूसरा पार्ट है। तो इसमें हम आगे के क्वेश्चंस जो है डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये जो क्वेश्चन पूछा गया था कि एशिया मीडिया समिट 2018 के पंद्रहवें समारोह का विषय यानी थीम क्या था, तो ये भी करंट अफेयर का क्वेश्चन है। आजकल पेपर्स में थीम बहुत ज़्यादा पूछी जा रही है, चाहे फिर वो कोई समारोह हो या फिर कोई इंपॉर्टेंट डे हो, हर चीज़ की थीम्स पे जो है एग्जामिनर्स जो है फोकस कर रहे हैं। तो आपको जितना भी जो भी पेपर सेट करे जा रहे हैं उसमें थीम से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं। तो आपको जितने भी थीम से रिलेटेड करंट अफेयर्स अगर आपको कोई दिखता है तो उसे अच्छे से प्रिपेयर ज़रूर करें, क्योंकि पेपर में कहीं ना कहीं वो पूछा जा सकता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर था वो था अपनी कहानियाँ सुनना एशिया एवं अधिक। जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था वो था पुलिस बल के लिए डिजिटल प्लेटफॉर्म पर पॉकेट कॉप प्रोजेक्ट योजना किस राज्य सरकार द्वारा लागू की गई है। तो ये भी करंट अफेयर का क्वेश्चन है। इसका जो करेक्ट आंसर था वो है गुजरात। जो गुजरात सरकार ने ये जो प्रोजेक्ट है वो लॉन्च किया था। तो करंट अफेयर्स पे आपको बहुत फोकस करना है, क्योंकि आपने अभी तक देख लिया होगा करंट अफेयर्स से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए हैं, उसके बाद रीजनिंग से, और शायद अभी तक मैंने मैथमेटिक्स का सिर्फ एक ही क्वेश्चन इसमें देखा है। तो अगर आप मैथमेटिक्स, अगर आपके पास टाइम नहीं है प्रिपरेशन का, और तो आप मैथमेटिक्स को स्किप करके अपने करंट अफेयर्स, कम से कम एक साल के करंट अफेयर्स और साथ में रीजनिंग को अच्छे से प्रिपेयर कर लेंगे तो आप बहुत अच्छी अपनी तैयारी कर लेंगे। जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था वो था टॉलस्टॉय का विश्व प्रसिद्ध उपन्यास कौन सा है। तो ये बुक्स एंड ऑथर्स का था। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है युद्ध और शांति। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था ये आपका ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, तो ये रीजनिंग का क्वेश्चन है। उसके बाद जो क्वेश्चन आया था वो था आपका पॉलिटिक्स, पॉलिटिकल साइंस से, भारतीय संविधान में अभिव्यक्ति की आज़ादी कहाँ से आती है। तो अभिव्यक्ति की आज़ादी का जो क्वेश्चन था ये आपका था अनुच्छेद उन्नीस एक जी से। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका था कि फिल्म जगत में एफडीआई विदेशी प्रत्यक्ष निवेश का प्रतिशत क्या है। तो इसका जो प्रतिशत है निवेश का वो है हंड्रेड परसेंट। हंड्रेड परसेंट जो है प्रत्यक्ष निवेश का प्रतिशत है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन था वो था अप्रैल मई 2019 का आम चुनाव बनाएगा। अब ये हो चुके हैं, ये 2018 का पेपर है, इसलिए इसमें ऐसा क्वेश्चन आया था कि सत्रहवीं लोकसभा के वो चुनाव थे जो हुए थे। उसके बाद जो फिफ्टियथ क्वेश्चन था वो था हाल ही में प्रधानमंत्री के द्वारा छत्तीसगढ़ में उद्घाटित की गई वन धन योजना का उद्देश्य क्या है। तो उसका जो उद्देश्य था वो था आदिवासी समुदाय का, आदिवासी समुदाय को सशक्त करना। फिर आपका जो हिंदी ग्रामर का क्वेश्चन आया था कि राहुल अपने माता पिता का एकमात्र संतान है, में अशुद्धि का रूप बताइए। तो इसमें क्या था, एकमात्र संतान है की माता पिता की आना था इसमें, बल्कि इसमें क्या हो का लिखा हुआ है, तो इसमें आना था राहुल अपने माता पिता की एकमात्र संतान है, जबकि यहाँ पे दे रखा है कि माता पिता का। तो इसमें क्या जो अशुद्धि है वो है लिंग की मतलब अशुद्धि है, मतलब का की जगह की आना है।
जो नेक्स्ट क्वेश्चन था कि इस समय आप यहाँ से चले जाइए, ये वाक्य कौन सा है? ये वाक्य है आज्ञा सूचक। ये भी आपका हिंदी ग्रामर से, मतलब जो हिंदी journalism से पेपर दे रहे हैं उनको हिंदी ग्रामर अच्छे से प्रिपेयर करनी है और जो इंग्लिश journalism से पेपर दे रहे हैं उनको इंग्लिश ग्रामर जो है अच्छे से प्रिपेयर करनी है। उसके बाद जो 53 क्वेश्चन था वो था बुक्स एंड ऑथर्स का, द पुस्तक द थर्ड वेव 1980 के लेखक कौन है? तो इनके थे एल्विन टॉफलर। एल्विन टॉफलर जो सोशियोलॉजिस्ट है, उनका ये क्वेश्चन उनके ऊपर आया था। ये बहुत काफ़ी फेमस बुक है द थर्ड वेव। तो ये जितनी भी बुक्स पूछी जाती हैं सब फेमस बुक्स होती हैं जो एग्जाम्स में आती हैं। फिर ये आपका हिंदी ग्रामर का क्वेश्चन आया था कि पेड़ से पत्ते गिरे में कौन सा कारक है, तो ये है अपादान कारक। आप जितने भी आपके हिंदी मतलब ग्रामर है आप उसको अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए, क्योंकि आपने नोटिस किया होगा अभी तक मेरे ख्याल से शायद पाँच छः क्वेश्चन हिंदी ग्रामर के पूछे जा चुके हैं इसमें अभी तक। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन था कि P D F X L S और एफ एल वी है, मतलब वो क्या है? तो ये क्या है? ये है abbreviated file extension, file extensions की एब्रीविएटेड फॉर्म्स हैं ये। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन था दो बार से अधिक शपथ लेने वाले भारतीय प्रधानमंत्री कितने हैं? वो है चार। इसके बाद पूछा गया था वो प्रथम महिला कौन है जिसे बार से सीधे उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीश के पद पर नियुक्त किया गया है? ये भी करंट अफेयर का क्वेश्चन है, इसका करेक्ट आंसर है इंदु मल्होत्रा। निम्नलिखित में से कौन सी ओपन फाइल फॉर्मेट नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है सेकंड और थर्ड, मीन्स डॉट पीडीएफ और डॉट जेपीईजी, ये जो है ओपन फाइल फॉर्मेट नहीं है। फिर आपका ये क्या कर, मैथ्स का क्वेश्चन था ये। फिर वर्तमान में DAVP directorate of advertising and visual publicity किसके नियंत्रण में करता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है दैट इज सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय। फिर ये पौंडीचेरी की उपराज्यपाल कौन है? वो है किरण बेदी। फिर ये आपका रीजनिंग का क्वेश्चन आया था, रीजनिंग में डायरेक्शंस का क्वेश्चन है ये। फिर हिंदी ग्रामर का क्वेश्चन है कि पाठशाला किस प्रकार का शब्द है, तो ये है यौगिक शब्द। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि औपनिवेशिक शक्तियों के भारत में आगमन के क्रम अनुसार निम्नलिखित विकल्पों में से सही का चयन कीजिए। तो जो जिस तरीके से जो बाहर की जो हमारे पास जो वो इन्वेजन हुआ था, तो सबसे पहले हुआ था पुर्तगाल का, ये आपका हिस्ट्री का क्वेश्चन है, पुर्तगाल का, उसके बाद डच आए थे, फिर इंग्लैंड आए थे, फिर इंग्लैंड से आए थे पीपल्स, और उसके बाद फ्रांस से आए थे, फ्रांसीसी हमारे भारत में आए थे। फिर नीचे दिए गए कथन से उपयुक्त निष्कर्ष निकालिए कि ये आपको, ये भी आपका रीजनिंग का क्वेश्चन है, आपका असर्शन और अजम्पशन वाला क्वेश्चन है ये, कंक्लूजन वाला।
嗯。
ठीक है तो उसके बाद जो आपको 66 क्वेश्चन था कि उत्तर प्रदेश के बाद किस राज्य में सबसे ज़्यादा लोकसभा सीट है तो वो थी आपकी महाराष्ट्र में। देखिए, इसमें इलेक्शंस, उस टाइम पे इलेक्शंस होने वाले थे तो ये जो करंट अफेयर्स का ही मुद्दा था, इसलिए कर मतलब पॉलिटिकल साइंस से इस तरीके के क्वेश्चंस लोकसभा से बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं, क्योंकि उस टाइम पे आम चुनाव होने वाले थे, जो करंट सिचुएशन हमारे आसपास चल रही होती है उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए बोला जाता है कि करंट अफेयर्स को बहुत अच्छे से प्रिपेयर कीजिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि कौन से शब्द की वर्तनी सही है, तो ये आपको क्वेश्चन जो है वर्तनी मतलब बोलने में सही लिखा है, तो वो लिखा था अतिशयोक्ति। फिर ये आपका पूछा गया था कि भारत के राष्ट्रीय राजनीतिक दलों को उनके सही स्थापना वर्ष के क्रम में चिन्हित कीजिए, तो ये आपको ऑप्शंस दे रखे थे, जिसमें से आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, आपका करेक्ट ऑप्शन है I N C, C P I, C P I M, B J P, B S P, Trinamool Congress और एन सी पी। मीन्स आपका ऑप्शन नंबर फोर जो है करेक्ट ऑप्शन है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है रसका रसखान किसकी भक्ति करते थे? रसखान करते थे कृष्ण की भक्ति। आप Hindi journalism का पेपर दे रहे हैं, इसलिए हिंदी से, हिंदी लिटरेचर से सवाल ज़रूर इसमें पूछे जाएंगे, तो बेसिक नॉलेज तो होनी चाहिए उसकी। फिर विषम को चिन्हित करें, इसका सर करेक्ट आंसर है शिवराज सिंह चौहान, क्योंकि जितने भी हैं आपके ये नितिन पटेल, केशव प्रसाद मौर्य, सुशील कुमार मोदी, ये सब डिप्टी सीएम के पद पर हैं, लेकिन शिवराज सिंह चौहान जो है वो मुख्यमंत्री रह चुके हैं, अभी भी मुख्यमंत्री हैं। बीच में तो एक बार इलेक्शन हार गए थे अभी पिछले चुनाव में, लेकिन फिर से बन चुके हैं, तो ये इसलिए ऑड वन आउट है। फिर सेवेंटी वन क्वेश्चन था, हरिशंकर परसाई किस विधा के रचनाकार हैं? ये है व्यंग के। जो नेक्स्ट सेवेंटी टू क्वेश्चन था, इसरो के सौवें उपग्रह का नाम क्या है? तो वो है कार्टोसेट टू। करंट अफेयर का क्वेश्चन है कि इसरो के सौवें उपग्रह का नाम क्या है? कार्टोसेट टू। फिर सेवेंटी थर्ड क्वेश्चन था, थॉमस नॉल एवं सीतारमन नारायणन निम्नलिखित में से किस सॉफ्टवेयर से संबंध है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is Adobe Photoshop. Means आपने देखा होगा अभी तक कंप्यूटर से भी, कंप्यूटर साइंस से भी क्वेश्चंस आ रहे हैं इसमें, तो कंप्यूटर जो बेसिक नॉलेज होती है कंप्यूटर की, उसको भी आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है गाइज। फिर निम्नलिखित को घटना के क्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए, तो इसका मतलब ये हिस्ट्री का क्वेश्चन है, जैसे जैसे हुआ था, सबसे पहले हुआ था आपका बंगाल विभाजन, फिर अखिल भारतीय मुस्लिम लीग का गठन हुआ था, फिर क्रिप्स मिशन, फिर भारत छोड़ो आंदोलन। मीन्स ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर है।
कच्चे चावल तो अगर गाय भैंस को भी देना तो जल्दी सूख जाती है, कड़े नहीं जाती
देखिए व्हाट्सएप के विषय में सही कथन क्या है? तो ये व्हाट्सएप से रिलेटेड क्वेश्चन उसकी डिटेल्स के ऊपर है कि वर्ष 2015 में फेसबुक द्वारा व्हाट्सएप को अधिकृत कर लिया गया था। व्हाट्सएप एक निःशुल्क फ्रीवेयर सेवा है और किसी भी व्हाट्सएप समूह में एक बार अधिकतम दो सौ छप्पन उपभोक्ता ही भागीदार हो सकते हैं। तो इसमें जो सही कथन है that is second and third, means 2015 में नहीं, वो तो अभी रिसेंटली मुझे लगता है शायद 2019 में व्हाट्सएप को जो है फेसबुक ने अधिकृत किया है, लेकिन 2015 का गलत लिख रखा था। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया that is B A R C का पूर्ण रूप क्या है? तो वो है broadcast broadcast audience research counselling. तो इसकी फुल फॉर्म क्या है? Broadcast audience research counselling. जो 77 क्वेश्चन आया था that is सौर कृषि, सोलर फार्मिंग के प्रोत्साहन हेतु भारत सरकार ने कृषकों के कौन सी योजना शुरू करी है? तो वो योजना है कुसुम। ये भी करंट अफेयर का क्वेश्चन है उस टाइम का 2018 का।
इसको बोला था आप बड़े साहब नहीं है। मैंने चावल नहीं तो बोला चाप लिया था।
फिर ये आपका आया था करंट अफेयर का क्वेश्चन, ये जर्नल जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन है ज्योग्राफी से। भारत और पाकिस्तान की सीमा का नाम क्या है? तो that is Radcliffe रेखा। तो ये सब लाइनें आपको मैकमोहन और ये सब आपको याद रखनी है, इनसे भी क्वेश्चंस आ सकते हैं। क्योंकि देखिए ऐसा होता है एग्जाम्स में एग्जामिनर जो पेपर सेट हो, हमें जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होते हैं, ज़रूरी नहीं है कि जो इस बार आया वो भी अगली बार ही आए, लेकिन ऐसा हो सकता है कि इस बार रेड क्लिफ पूछ लिया तो अगली बार आपसे मैकमोहन पूछ ले, हो सकता है डुरंड रेखा पूछ लें। तो इस तरीके से हमें सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, इससे हमें आइडिया हो जाता है कि अगर इस तरीके के क्वेश्चन आ रहे हैं तो अगली बार इसी से जैस, इसी के जैसा दूसरा क्वेश्चन हमारे एग्जाम में आ सकता है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका कि चिन्हित ग्राहकों के लिए किसने तेज मोबाइल ऐप की शुरुआत की है, तो इसका करेक्ट आंसर है गूगल।
इतनी कमी तो मत करिए बहुत इतनी कमी होनी चाहिए मत करिए।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल फ़ोन बाजार कौन सा है? वो है इंडिया। ठीक है, इंडिया जो है आपका विश्व का सबसे दूसरा नंबर पर बड़ा मोबाइल फ़ोन बाजार है।
दस नौ साढ़े साढ़े नौ दस इतना भी होगा तो भी सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा आंदोलन दांडी यात्रा के साथ शुरू हुआ था? तो वो था सविनय अवज्ञा आंदोलन, ये आपका दांडी यात्रा के साथ शुरू हुआ था।
अगर हॉस्पिटल में होती है तो
फिर निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? वेग और त्वरण के एक दूसरे के रूप में फिजिक्स का क्वेश्चन है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है दैट इज समय के संदर्भ में गति परिवर्तन की दर त्वरण कहलाती है।
हॉस्पिटल में आया है तब लगी रिपोर्ट आई थी।
ये फिर आपका रीजनिंग का क्वेश्चन आ गया। फिर आपका हिंदी ग्रामर का क्वेश्चन है कि सब धान बाईस पसेरी मुहावरा, तो इसका अच्छा है अच्छा बुरा सबको साम, सम, समान समझना चाहिए।
फिर आपका रीजनिंग का क्वेश्चन आया था। फिर इनमें से कौन आधिकारिक रूप से सिक्किम का ब्रांड एम्बेसडर है? तो वो है ए आर रहमान, जो है सिक्किम के ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है, उस टाइम पे ब्रांड एम्बेसडर जो है नियुक्त किए गए थे, बनाए गए थे। तो जो सिक्किम के ब्रांड एम्बेसडर है वो है ए आर रहमान।
वो तो पंद्रह पाँच
89 है, पाप पुण्य शब्द युगम किस समास का उदाहरण है? तो वो है द्वंद्व समास का।
चार घंटे की बोतल चल जाती है ना तो तो सही था नौ साढ़े नौ
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, किस सोशल नेटवर्किंग सेवा ने जीवांत वीडियो साझा करने के लिए टाइम स्टैम्प की शुरुआत की है? तो इसका करेक्ट आंसर है ट्विटर। ट्विटर ने जो है नेटवर्किंग सेवा मतलब सोशल नेटवर्किंग सेवा ने जीवांत वीडियो साझा करने के लिए टाइम स्टैम्प की शुरुआत की है। फिर आपका था कि इनमें से कौन सा तत्सम शब्द नहीं है, तो इसका जो करेक्ट आंसर दैट इज़ अंधेरा। फिर 92 क्वेश्चन आया था कि इंडिया आफ्टर गांधी के लेखक कौन है, तो वो है रामचंद्र गुहा। तो बुक्स एंड ऑथर्स से भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस आ गए हैं अभी तक। फिर 93 क्वेश्चन था कि किस समिति ने भारत में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना का अनुमोदन किया है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है दैट इज़ नरसिम्हम समिति। नरसिम्हम समिति ने भारत में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना का अनुमोदन किया है। फिर ये आपका रीजनिंग का क्वेश्चन था। फिर इसका 95 क्वेश्चन जो आया था कि भारत के प्रतीक चिन्ह में लिखा सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है, तो ये बहुत जनरल सा क्वेश्चन है जनरल अवेयरनेस का, काफ़ी पेपर्स में मैंने देखा भी है, काफ़ी entrance एग्जाम्स में। इसका जो correct answer that is Mundaka Upanishad. फिर किस उद्योग के साथ फुटबॉल शब्द समानता जोड़ा जाता है, तो दैट इज़ फुटकर रिटेल। फिर 97 क्वेश्चन था कि महाभारत के रचनाकार कौन है, तो सबको पता है दैट इज़ वेद व्यास। फिर 98 क्वेश्चन था ऑरेंज रिवॉल्यूशन से कौन सा देश संबंधित है, तो ऑरेंज रेवोल्यूशन से कौन सा संबंधित है, यूक्रेन आपका संबंधित है। फिर 99 क्वेश्चन आया था कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रथम भारतीय ऐसा शहर है जिसका ना अपना लोगो है, तो वो है बेंगलुरु। बेंगलुरु का अपना एक खुद का लोगो है। फिर 100 क्वेश्चन था आपका यूएनओडीसी क्या है, तो यूएनओडीसी की फुल फॉर्म है United Nation Office on Drugs and Crime. तो ये 100 क्वेश्चंस थे जो आपके एग्जाम्स में, entrance exam में पूछे गए थे। अगर आपको आई लाइक आई थिंक आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आई तो गाइज लाइक करिए वीडियो को, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.